नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शिक्षा सबको में। आज हम लोग व्यवसाय अध्ययन विषय पढ़ेंगे। तो जैसे कि आपको पता है, हमने पाठ्यक्रम एक व्यवसाय परिचय का पहला अध्याय समाप्त किया है, ये पहला पाठ पढ़ा है। अब दूसरा पाठ हम उद्योग तथा वाणिज्य आज पढ़ेंगे। तो उद्योग तथा वाणिज्य शुरू करने से पहले हम लोगों को पता है कि हमने पहले अपनी इससे पहले वाली जो पाठ में पढ़ा था कि लोग अपनी आजीविका कमाने के लिए या अपनी गुजारा करने के लिए बहुत सारे संगठित या फिर एकल प्रयासों में संलग्न रहते हैं। मतलब ये तो अकेले करते हैं या फिर किसी संगठन के साथ जुड़ के करते हैं, जिसको कि व्यवसाय कहा जाता है। तो व्यवसाय क्या होता है? उर्विक एवं हंट एक विद्वान थे, उन्होंने कहा है कि व्यवसाय एक ऐसा उपक्रम है जो किसी वस्तु अथवा सेवा को बनाता है, वितरित करता है अथवा उपलब्ध कराता है। तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं उद्योग तथा वाणिज्य, उसमें आप इन्हीं सब क्रियाओं के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला जो टॉपिक इसमें आता है वो है व्यावसायिक क्रियाओं का वर्गीकरण। इसमें क्या है, हम लोगों को पता है कि जो ये वस्तुएँ या सेवाएँ जो उत्पादित होती हैं, ये किस लिए उत्पादित होती हैं? ये उत्पादित होती हैं मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए। तो आपको पता है कि मानव की असीमित इच्छाएँ होती हैं और उन्हें संतुष्ट करने की आवश्यकता होती है। तो तीन जो मूल आवश्यकताएँ मानव की होती हैं वो होती हैं भोजन, कपड़ा और मकान की। इसके अलावा भी कई सारी और आवश्यकताएँ होती हैं जिनकी की पूर्ति वस्तुओं या सेवाओं का उत्पादन कर की जाती है। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, जैसे ब्रेड आप खाते हैं या फर्नीचर का उपयोग करते हैं आदि आदि। तो व्यावसायिक क्रियाएँ जो होती हैं, व्यावसायिक क्रियाएँ दो प्रकार की होती हैं। दो प्रकार की होती हैं। पहले प्रकार की व्यावसायिक क्रिया को उद्योग कहते हैं। उद्योग क्या होता है? उद्योग का मतलब होता है किसी चीज का, किसी वस्तु या सेवा का उत्पादन। उद्योग वस्तु या सेवाओं के उत्पादन में संलग्न होता है, यानी कि इसका संबंध वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन से होता है। मतलब उद्योग के अंतर्गत आप वस्तुओं या सेवाओं को बनाते हैं, आप प्रोड्यूस करते हैं, बनाते हैं। इसके पश्चात है वाणिज्य। वाणिज्य क्या होता है? उद्योग के द्वारा जो आपने वस्तुएँ या सेवाएँ बनाई हैं उद्योग के माध्यम से, उनको वितरित करना और उनको उनके उपभोक्ता तक पहुंचाना, ये वाणिज्य के अंतर्गत आता है। मतलब ये मुख्य रूप से वस्तुओं और सेवाओं के वितरण से संबंधित होता है। अगला जो टॉपिक है, अब हमने अभी पढ़ा उद्योग के बारे में। तो अब जैसे कि आपको पता है, व्यवसायिक क्रिया, जो भी व्यवसायिक क्रिया होती है, व्यवसायिक क्रिया की दो श्रेणियां थी, उद्योग और वाणिज्य। तो व्यवसायिक क्रिया के का जो उत्पादन पक्ष था या जो कि उत्पादन से संबंधित था, उसको उद्योग कहते हैं। इस जो उद्योग है, उद्योग बेसिकली जो व्यवसायिक क्रिया है उसके निम्नलिखित भागों से संबंधित होता है। पहला है सामग्री का निष्कर्षण। निष्कर्षण मतलब निकालना या एक्सट्रैक्ट उसको इंग्लिश में बोलते हैं। तो जैसे कोयला, लो, लौह अयस्क, तो ये ये जो चीज़ें हैं ये इनको भूमि के अंदर से निकाला जाता है। तो सामग्री का निष्कर्षण भी उद्योग होता है। अच्छी सामग्री का प्रक्रियण मतलब उसको बनाना तथा तैयार उत्पाद में परिवर्तित करना, मतलब जो अच्छी सामग्री है उसको प्रोसेस करना और जो उसके पश्चात जो एक उत्पाद उसके पश्चात उस जो प्रक्रिया जो प्रक्रिया जिसमें आपने जिस सामग्री में की है उसकी मदद से उत्पाद में उसको परिवर्तित करना। तो ये जैसे साबुन, ब्रेड या पंखे सब उत्पादों के उदाहरण हैं। ये भी उद्योग के अंतर्गत आता है। इसके पश्चात है रचनात्मक क्रियाएँ। रचनात्मक क्रियाओं में क्या मतलब है कि जैसे आप कोई चीज़ नई बनाएँ, जैसे जैसे आप मकान बनाएँ, ये एक रचनात्मक क्रिया है। बाँध बनाएँ, सेतु बनाएँ, सड़कें बनाएँ। इसके पश्चात है अब उद्योगों का वर्गीकरण। तो उद्योग का वर्गीकरण है, उद्योगों का वर्गीकरण किस प्रकार से आप उद्योगों को बांटते हैं। तो पहला जो है वो है प्राथमिक उद्योग। प्राथमिक उद्योग से मतलब है, प्राथमिक उद्योग उद्योग से क्या मतलब है? प्राथमिक उद्योग जो है प्रकृति के ऊपर जो उद्योग निर्भर करते हैं या जो प्रकृति की मदद से किए जाते हैं, उन उन उद्योगों को प्राथमिक उद्योग कहते हैं। तो क्योंकि ये जो उद्योग होते हैं प्राथमिक उद्योग, ये प्रकृति के ऊपर निर्भर करते हैं, अतः इसमें जो मानवीय प्रयास हैं, ये जो मानव की जो खुद जो मानव काम करता है वो वो कम से कम लेते हैं। इसमें कृषि हो गया, जैसे वन, वनों से आप कुछ पकड़, कुछ चीज़ें लेते हैं, या मछली पकड़ना, या फुलवाड़ी या उद्यान जिसमें फल वगैरह आप उगाते हैं, ये सब प्राथमिक उद्योगों में आता है। दूसरा है जननिक उद्योग। जननिक जैसे नाम से ही समझ में आ रहा है कि जनन से संबंधित है, मतलब पैदा करने से संबंधित है। तो बिक्री के उद्देश्य से, मतलब आपको बेचने के पर्पज से अगर आप लोग कुछ निश्चित प्रजाति के पौधों, मतलब या तो आप कोई ऐसा पौधा उगा रहे हो, कोई आपकी नर्सरी हो, वहाँ पे आप पौधे उगा रहे हो, वो भी जननिक उद्योग में आएगा। इसी प्रकार से या जंतुओं, इनके प्रजनन और वृद्धि में संलग्न उद्योग जनन उद्योग कहलाते हैं। कुल मिला के ऐसा आपने देखा होगा मुर्गी फार्म होते हैं जहाँ पे कि आप मुर्गियाँ पैदा करते हैं और उनको बेचते हैं, या मुर्गियाँ बेचते हैं, उनके अंडे बेचते हैं। इसी प्रकार से कुछ लोग बकरा बकरी पालन करते हैं, कुछ लोग भेड़ पालन भी करते हैं। तो ये सब जो उद्योग हैं जननिक उद्योग कहलाते हैं। तो मैंने आपको बता ही दिया कि इनके उदाहरण क्या क्या होते हैं, जैसे पौधों की नर्सरी, पशुपालन, मुर्गी पालन, ये सब इसके उदाहरण हैं जननिक उद्योग के। इसके पश्चात है निष्कर्षण उद्योग। निष्कर्षण उद्योग में क्या होता है, तीन प्रकार की आपकी चीजें हैं, भूमि, वायु या जल। तो भूमि, वायु या जल से वस्तुओं को निकालना, जो उसके अंदर चीजें हैं उनको शुद्ध करना निकाल के, ये सब निष्कर्षण उद्योग में आते हैं। तो जो निष्कर्षण उद्योग होता है, इसके जो उत्पाद जो आप बनाते हैं, ये मुख्यतः अंतिम मतलब आपको कहना चाहिए उपभोक्ता उत्पाद ना बन के उत्पादक वस्तुएँ आप उससे बनाते हैं। इसका मतलब यह है कि जैसे जो आप निष्कर्षण उद्योग से जो चीज़ बनाएँगे वो आगे किसी और उद्योग में यूज़ होगी। तो बेसिकली वो निर्माण या रचनात्मक उद्योग में इसका उपयोग, इनके द्वारा प्राप्त वस्तुओं का उपयोग किया जाता है। जैसे, जैसे मान लीजिए आप खनन उद्योग है, तो खनन उद्योग में आप क्या करते हैं, खनन उद्योग से आप, आप, आप लोहा निकालते हैं, आप एल्युमिनियम निकालते हैं, आप कोयला निकालते हैं। तो ये सब चीज़ें कहाँ यूज़ होती हैं? इसको कोई सीधे सीधे एंड यूज़र या उपभोक्ता तो यूज़ करता नहीं है, उपयोग करता नहीं है। इनका उपयोग करती हैं और दूसरी जो इंडस्ट्रीज़ हैं या उद्योग हैं, जैसे कि निर्माण उद्योग है। निर्माण उद्योग लोहे का यूज़ करता है, एल्युमिनियम का यूज़ करता है, लकड़ी का भी यूज़ करता है। तो इन सब चीज़ों का उपयोग दूसरे उद्योगों में होता है। इसके पश्चात है जो अगला उद्योग है वो है निर्माण उद्योग। निर्माण उद्योग का मतलब है कि कच्चे माल से एक तैयार माल तैयार करना। कहना चाहिए कि आप लोग मशीनों या मानव शक्ति जो है इन सब की का यूज़ करके जो कच्चा माल है उसको तैयार माल में चेंज करते हैं निर्माण उद्योग में। ध्यान से सुनिएगा। इसी प्रकार से तो जो तैयार माल है वो या तो उपभोक्ता वस्तु हो सकता है, उपभोक्ता वस्तु से मतलब है जिसका कि उपभोक्ता सीधे खुद यूज़ करता है, या फिर वो उत्पादक वस्तु हो सकता है, जैसे कपड़ा, रसायन, चीनी उद्योग, कागज उद्योग, या फिर डेयरी, जो दूध वूध आप जिसमें निर्माण, जिसमें दूध, दूध को आप प्रोसेसिंग करते हैं, उससे चीज़ बनाते हैं, उससे पनीर बनाते हैं, ये सब, ये सब भी इसी चीज़ का कहना चाहिए निर्माण उद्योग का उदाहरण है। तो जैसे मान लीजिए आपने दूध का प्रोसेसिंग करी, दूध का एक प्लांट है, उसने प्रोसेसिंग की, तो उसने जो दूध बनाया वो तो सीधे सीधे उपभोक्ता उसको यूज़ कर सकते हैं, या तो वो एक तरह से वो उपभोक्ता वस्तु हो गया, अथवा उस जो दूध है उसका उपयोग कोई हलवाई करे तो वो उसके हलवाई के लिए उत्पादक वस्तु की तरह काम करेगा और वो उस, उसको कच्चे माल की तरह यूज़ करेगा दूध को, और उससे मिठाइयाँ बना के फिर उपभोक्ताओं को बेचेगा। तो ये निर्माण उद्योग के उदाहरण हैं। इसके पश्चात है संरचनात्मक उद्योग। संरचनात्मक उद्योग में हमने भी पढ़ा, हमने जाना कि सेतुओं, सड़कों, बांधों, नहरों, ये सब जो है इसमें क्या है, ये सारी चीज़ों का निर्माण होता है। तो अब ये उद्योग दूसरे उद्योगों से कैसे भिन्न होता है, ये निर्माण उद्योग से कैसे भिन्न है, क्यों? क्योंकि अन्य उद्योगों में क्या होता है कि माल एक जगह पे बनाते हैं और दूसरी जगह पर उसको बेचते हैं, लेकिन इसमें माल उसी जगह पे बनेगा या जो संरचना है उसी जगह, एक ही जगह पे बनेगी और वहीं पर ही उसको बेचा जाएगा। तो संरचनात्मक उद्योग में क्या होता है, माल जहाँ बनाया जाता है उसे उसी स्थान पर वो स्थित रहता है और, और उसको वहीं बेचा जाता है। तो ये संरचनात्मक उद्योग की विशेषता हो गई। तो संरचनात्मक उद्योग के उदाहरण क्या हो गए, जैसे पुल होते हैं, सड़कें होती हैं, बांध होते हैं, नहरें होती हैं, ये सारे संरचनात्मक उद्योगों के उदाहरण हैं। इसके पश्चात हम आगे बढ़ते हैं। तो दूसरा जो, जो अंतिम या छठा जो उद्योग है वो है सेवा उद्योग। सेवा उद्योग का बहुत बड़ा एक रोल है हमारी अर्थव्यवस्था में। इसमें क्या होता है, सेवा उद्योग का है, सेवा उद्योग में ऐसे उद्योग आते हैं जो कि सेवाओं का उत्पादन करते हैं, जैसे होटल, जैसे टूरिज्म या पर्यटन या मनोरंजन, जैसे आप जाते हैं पिक्चर हॉल में जाते हैं, वहाँ उनकी सेवाओं का आनंद लेते हैं। इसी प्रकार से होटल में जाते हैं, उनकी सेवाओं का उपभोग करते हैं। तो ये सारे सेवा उद्योग कहलाते हैं। और अभी के समय में जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, सेवा क्षेत्र राष्ट्र के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मुद्रा ये अर्जित करता है ये उद्योग। तो ये मैंने आपको छह उद्योग बताए। अब मैं आपको इन उद्योगों का एक एक वीडियो दिखाता हूँ, जिससे कि आपको थोड़ा समझ में आ पाए कि उद्योग होते क्या हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं प्राथमिक उद्योग में। तो ये जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये एक ये देख पा रहे हैं कि ये खेती हो रही है और ये प्राथमिक उद्योग है। क्यों? क्योंकि ये प्रकृति की सहायता से किया जाता है। प्रकृति ने जो हमको चीज़ें दी हैं उसकी सहायता से किया जाता है। ये आप देख पा रहे हैं कि कॉर्न की खेती हो रही है, या जिसको आप मक्का कहते हैं, उसके खेत दिखा रखे हैं इस वीडियो में। अगला है जननिक उद्योग। जैसे मैंने आपको बताया कि ऐसे उद्योग जो कि पशुओं या जो पौधे होते हैं उनके जनन और उनकी बिक्री से संबंधित होते हैं, वो कहलाते हैं जननिक उद्योग। जैसे ये आप एक देख पा रहे हैं पोल्ट्री फार्म है या मुर्गी पालन का फॉर्म है फॉर्म है। यहाँ पर कई सारी मुर्गियाँ पाल रखी हैं और ये किस लिए पाली जाती हैं? ये बिक्री के उद्देश्य से पाई जा, पाली जाती हैं। इसके पश्चात है निष्कर्षण उद्योग। जैसे मैंने आपको बताया था, भूमि, वायु अथवा जल से वस्तुओं को निकालना। तो यहाँ इस वीडियो में दिखा रखा है एक कोल या कोयले की खदान है, जहाँ से कि ये एक ट्रक के, ट्रक में एक लोड किया जा रहा है। इस बुलडोजर द्वारा कोयला लोड किया जा रहा है, निकाला गया। तो ये एक खुली हुई खदान है, इसको ओपन कास्ट माइन बोलते हैं। इसके पश्चात अब हम देखते हैं निर्माण उद्योग। निर्माण उद्योग में हम दिखा रखा है कि ये दूध की प्रोसेसिंग हो रही है, दूध का प्रक्रियण हो रहा है और दूध की को प्रक्रिया प्रक्रिया के माध्यम से चीज़ या पनीर आदि में परिवर्तित किया जा रहा है। तो ये भी निर्माण उद्योग का उदाहरण है।
इसके पश्चात है संरचनात्मक उद्योग। जैसा कि आपको बताया था कि संरचनात्मक उद्योग दूसरे उद्योगों से भिन्न इस प्रकार से है कि इसमें जो माल है वो एक ही स्थान पर तैयार होता है और उसी स्थान पर उसका उपभोग होता है या उसको बेचा जाता है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि इसमें एक भवन निर्माण में ये सारे मजदूर लगे हुए हैं। ये भवन निर्मित होने के पश्चात यहीं पर ही रहेगा जहाँ पर यह स्थित है और यहाँ पर ही इसकी खरीद विक्रय या विक्रय होगा और इसका उपयोग भी यहीं किया जाएगा। मतलब ये कहीं और ट्रांसपोर्ट नहीं किया जा सकता इस माल को, जो तैयार माल होगा। इसके पश्चात है सेवा उद्योग, जो कि हमने आखिरी उद्योग पढ़ा था। तो सेवा उद्योग के अंतर्गत मैंने दिखा रखा है कि ये एक होटल है। एक होटल का एक लॉबी टाइप का चीज दिखा रखी है जिसमें कि लोग बैठ के आराम करते हैं। तो ये ये एक सेवा उद्योग का उदाहरण है, होटल जो है। अब हम आगे बढ़ते हैं और अगला जो टॉपिक है हमारा वो है वाणिज्य। तो वाणिज्य क्या होता है, हमने अभी पहले भी आपको बताया था। वाणिज्य उद्योग तो संबंधित होता है उत्पादन से, वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है उद्योग के अंतर्गत, जबकि जो वस्तुएँ होती हैं, जो उत्पादित वस्तुएँ होती हैं, वो उनको उपभोक्ताओं को उपलब्ध कराने का जो कार्य है वो वाणिज्य के अंतर्गत आता है। तो उद्योग क्या करता है, उद्योग करता है वस्तुओं का उत्पादन, और वाणिज्य क्या करता है, इन वस्तुओं को उन्हें उपलब्ध कराता है जिनको इनकी आवश्यकता है। तो या फिर अन्य शब्दों में हम कह सकते हैं कि जो माल का जो वितरण है या जिसको इंग्लिश में डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं, वो वाणिज्य के अंतर्गत आता है। तो अब जो वाणिज्य है वो उन सभी कार्यों को, जो वो सभी कार्य वाणिज्य के अंतर्गत आते हैं जो कि जो कि माल को एक जगह से दूसरी जगह भेजने में आती हैं चीज़ें, जितनी भी चीज़ें आती हैं वो सब वाणिज्य के अंतर्गत शामिल होती हैं। तो वाणिज्य क्या करता है, वाणिज्य उत्पादित वस्तुओं को उपलब्ध कराता है, उन्हें उपलब्ध कराता है जिन्हें उनकी आवश्यकता होती है, मैंने आपको बता ही दिया है। और वाणिज्य के अंतर्गत क्या होता है, वाणिज्य के अंतर्गत दो क्रियाएँ आती हैं, एक होती है व्यापार और दूसरी होती है व्यापार की सहायक क्रियाएँ। तो अभी हम अभी पढ़ेंगे व्यापार क्या होता है और व्यापार की सहायक क्रियाएँ क्या होती हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं व्यापार क्या होता है। व्यापार क्या होता है, व्यापार का अभिप्राय या व्यापार का मतलब जो होता है वो क्रय और विक्रय से लगाया जाता है। मतलब क्रय या विक्रय करना व्यापार होता है, खरीदना या बेचने को ही व्यापार कहते हैं। और खरीदने और बेचने वाला क्या कहलाता है, व्यापारी कहलाता है। तो व्यापारी का काम क्या होता है, व्यापारी का काम होता है एक बिचौलिए का या एक मध्यस्थ का, किसके बीच में, उत्पादक और उपभोक्ता के बीच में। तो उत्पादक से माल लेता है और उपभोक्ता को माल बेचता है, तो इसको बोलते हैं व्यापारी।
तो व्यापारी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है फुटकर और एक होता है थोक। तो थोक व्यापारी क्या होता है? थोक व्यापारी वो होता है जो उत्पादक से बड़ी मात्रा में, कैसी मात्रा में? बड़ी मात्रा में, ये आप ध्यान रखना है। तो बड़ी मात्रा में माल खरीदता है और थोड़ी-थोड़ी मात्रा में फुटकर व्यापारी को बेचता है। तो सबसे जो ऊपर आता है वो आता है थोक व्यापारी, जो कि बहुत बड़ी मात्रा में व्यापार जो सीधे-सीधे उत्पादक है उससे माल खरीदता है। और दूसरा है फुटकर। तो फुटकर व्यापारी क्या करता है? फुटकर व्यापारी जैसा कि बताया गया ऊपर भी, फुटकर व्यापारी थोक व्यापारी से खरीदता है माल या फिर उत्पादक से भी माल खरीदता है, लेकिन थोड़ी-थोड़ी मात्रा में, मतलब थोड़ी मात्रा में खरीदता है, जितना थोक व्यापारी खरीदता है उतनी मात्रा में नहीं खरीद पाता है। और फिर क्या करता है, थोड़ी-थोड़ी मात्रा में किसको बेचता है? अंतिम उपभोक्ता को या फिर जिसको कि उसकी आवश्यकता होती है, ऐसे व्यक्तियों को माल बेचता है। तो ये आपने देखा कि व्यापार क्या होता है, थोक व्यापारी क्या होता है और फुटकर व्यापारी क्या होता है। तो याद रखिएगा कि थोक व्यापारी बड़ा व्यापारी होता है और बड़ी मात्रा में माल खरीदता है और जो व्यापारी होते हैं फुटकर व्यापारी उनको बेचता है, ये सीधे ग्राहक को नहीं बेचता है। जबकि फुटकर व्यापारी क्या होता है, वो थोक व्यापारी या उत्पादक से माल खरीदता है और सीधे ग्राहक को बेचता है या अंतिम उपभोक्ता को बेचता है। अब हम जो अगला टॉपिक है वो अगले वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि काफ़ी लंबा हो जाता है वीडियो। तो जो कि मैं आपको बता देता हूँ क्या टॉपिक होगा, वो होगा व्यापार की सहायक क्रियाएं। तो व्यापार की सहायक क्रियाएं क्या-क्या होती हैं? व्यापार की सहायक क्रियाएं होती हैं परिवहन, जिसमें कि भूमि, जल और वायु परिवहन सम्मिलित हैं। ये परिवहन से क्या होता है, एक माल जो उत्पादक से जो माल होता है वो एक जगह से दूसरी जगह जाता है। भंडारण, भंडारण में क्या होता है, ऐसा तो है नहीं कि जो माल उत्पादित हुआ सारा का सारा बिक जाएगा, तो उसको कहीं ना कहीं स्टोर करना होता है बीच में, उसको वो जो सेवा होती है वो भंडारण कहलाती है, जो सहायक सहायक क्रिया होती है। इसके पश्चात है बीमा, जो तैयार, जो कच्चा माल है या तैयार माल है उन सब का बीमा कराया जाता है ताकि उसके जोखिम को का बंटवारा किया जा सके, उसका जोखिम थोड़ा कम कर सके व्यापारी जो होता है। उसके पश्चात आता है विज्ञापन। अपने माल का विज्ञापन किया जाता है ताकि अधिक से अधिक लोगों को पता चल पाए कि क्या माल आपका, जो आप जो आप माल बेच रहे हैं बाजार में, वो उसके अंदर क्या-क्या विशेषताएं हैं, उसके प्रचार के लिए विज्ञापन का उपयोग करते हैं। और लास्ट है बैंकिंग। बैंकिंग मूल रूप से मुद्रा की उपलब्धता कराता है, पैसा उपलब्ध कराता है व्यापारियों को, और इस प्रकार से व्यापार में सहायक होता है। तो ये सारी सहायक क्रियाएं हम विस्तृत तरीके से पढ़ेंगे अगले अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। और इसके अलावा इस, इस पार्ट से अगर कोई आपको प्रश्न हो या फिर जो पुराना जो हमने पार्ट पढ़ा था कोई भी प्रश्न हो तो वो अगर आप, आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और साथ में आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग भले ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, लेकिन अपने जो दोस्त हैं या अपने जो जानने वाले हैं जो कि ओपन बोर्ड से कर रहे हैं कोर्स को, उन तक इसको पहुँचाने का में हम लोगों का सहयोग करें, ताकि हम लोग अधिक से अधिक लोगों को लाभ पहुँचा सकें। धन्यवाद।